विजय जी, अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं, क्योंकि ये खबर भी झकझोर देने वाली थी, ये खबर भी बहुत महत्वपूर्ण थी।
हिंदुस्तान के मुसलमान साथ थे उनके।
मध्य प्रदेश की बात मैं कर रही हूं, जहां भोपाल में हिंदू लड़के के साथ बदसलूकी का मामला अब गर्माता जा रहा है। बड़ी खबर यह है कि पुलिस ने हिंदू लड़के के गले में पट्टा डालने वाले सभी छह मुस्लिम लड़कों को गिरफ्तार कर लिया है। गिरफ्तार छह आरोपियों में से दो नाबालिग हैं। हिंदू लड़के के साथ बदसलूकी करने वालों पर योगी के बुलडोजर मॉडल वाला एक्शन हुआ है। तीनों आरोपियों के घर पर हथौड़ा चलाकर उसके अवैध कब्जे को तोड़ दिया गया है। आरोपी फैजान, साहिल और समीर पर एनएसए भी लगाया गया है। भोपाल में पट्टा कांड पर मध्य प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने बेहद सख्त रुख अपनाया है। नरोत्तम मिश्रा ने कहा है कि किसी भी अपराधी को छोड़ेंगे नहीं, उसे कुचल देंगे। धर्मांतरण कराने वाले नेटवर्क पर इंटेलिजेंस टीम की पूरी नजर है। नरोत्तम मिश्रा ने कांग्रेस पर भी निशाना साधा, कहा है कि दिग्विजय सिंह या कांग्रेस इस मुद्दे पर नहीं बोलेगी क्योंकि लड़का हिंदू है।
तस्वीरें viral
मैं तो समय सीमा तय कर दी थी, अपराधी आ जाने चाहिए 24 घंटे के अंदर, चार घंटे में ला के दिए। जो वैधानिक कार्रवाई होगी, अब तो चौथा भी आ गया है, चौथा गिरफ्तार कर लिया है। कोई भी अपराधी को छोड़ेंगे नहीं और इस तरह की मानसिकता को कुचल देंगे हम। जो जिस तरह से अमानवीय कृत्य किया है ना, एक मानव के साथ में दुर्व्यवहार किया है, ये बहुत निंदनीय है। ये जो मानसिकता है इनकी अपराध की, इसको ही कुचलना है। मध्य प्रदेश के अंदर शिवराज सिंह जी की सरकार है और कानून का राज।
सख्त कार्रवाई की जाएगी। छह आरोपियों को पकड़ लिया गया है, जिनमें से दो के घर पर बुलडोजर भी चल रहा है। अवैध कब्जा सामने आया, जिसके बाद सख्त रुख सरकार की तरफ से अपनाया गया है। लेकिन हर्षवर्धन जी, जब ऐसी खबरें सामने आती हैं तो वाकई में दुख भी पहुंचता है कि कैसे समाज का निर्माण हम कर रहे हैं। लेकिन उससे भी बड़ा सवाल ये कि मानसिकता आ कहां से रही है जिसमें आप ऐसी बर्बरता कर रहे हैं दूसरे इंसान के साथ।
देखिए, आए दिन हम लोग ये खबर सुनते हैं कि इस देश में मुसलमानों को दोयम दर्जे का बना दिया गया है। कई बार ऐसी कुछ खबरें भी आती हैं, लेकिन उसके आधार पर जब स्थापित राजनीतिक दलों के बड़े नेता बात करते हैं तो मुसलमानों के एक बड़े वर्ग को, उनके नौजवानों के मन में निश्चित तौर पर वो माहौल बनता है, वो घृणा का, द्वेष का वातावरण बनता है। किसी भी सरकार के लिए, ये किसी भी सरकार के लिए कोई भारतीय जनता पार्टी की सरकार का मसला नहीं है। अगर ये एक बार घर कर गया तो कोई भी सरकार होगी उसके लिए कानून व्यवस्था की स्थिति को ठीक करना बहुत चुनौतीपूर्ण हुआ। जे जो मध्य प्रदेश में हुआ है वो बेहद डराने वाला है, क्योंकि अगर इस तरह से दो समुदायों के बच्चे, कोई भी जो ज्यादा हो जाएगा दूसरे को पकड़कर वो उसको कुत्ता बनाकर उसको गले में पट्टा डालकर घूमेगा, तो आप सोचिए कहां तक ये बात जाएगी।
लेकिन एक बात मैं जरूर कहूंगा कि कहीं पर जाकर सरकारों को भी सोचना चाहिए, वो निश्चित तौर पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई करे, लेकिन इस तरह से हर मामले में सिर्फ घर तोड़ देना या घर तोड़ते हुए दिखना, मुझे लगता है कि इससे भी कोई कानून व्यवस्था की स्थिति बहुत बेहतर नहीं होती। आप उनके ऊपर कड़ी से कड़ी कार्रवाई कीजिए, उदाहरण पेश होना चाहिए, लेकिन ये हर बार होता हुआ दिखना शायद बहुत अच्छा संदेश नहीं देता है।
हम्म ऐसे में प्रदीप जी, एक सेलेक्टिव वर्क की या जो इशारा नरोत्तम मिश्रा कर रहे थे कि सेलेक्टिव विपक्षी दलों की चुप्पी भी किस तरफ इशारा करती है? अगर कुछ गलत हो रहा है तो उस पर खुलकर बोलने से क्या परहेज?
नहीं नहीं, बिल्कुल। देखिए, समस्या इसी से होती है कि जब आप पिक एंड चूज करते हैं कि इस मामले पर बोलेंगे, इस पर चुप रहेंगे। अगर गलत है तो गलत को गलत कहिए, तो तो आपकी बात में वजन बढ़ता है, आपकी बात में दम आता है। अगर आप एक समुदाय की की गलत बात का समर्थन करेंगे और दूसरे का विरोध करेंगे तो आप किसी एक पक्ष में खड़े नजर आएंगे, फिर आपकी बात में वो वजन नहीं रहेगा जो आप पैदा करना चाहते हैं, जो वजन। तो ये ये बड़ी समस्या समाज की होती जा रही है, खासतौर से राजनीतिक दलों में, कि वो वो वोट बैंक के हिसाब से तय करते हैं कि किस अपराध को अपराध मानना है और किस अपराध को जो है वो ए, एक जो है दुर्घटना मान लेना है और उसको इग्नोर कर देना है। दूसरी बात जो हर्षवर्धन जी कह रहे थे, मैं इससे सहमत नहीं हूँ। देखिए, ये जो बुलडोज़र का का काम है घर गिराने का, पहली बात तो ये कानून के दायरे के बाहर नहीं हो रहा है। जो अवैध कब्जा है वो गिराया जा रहा है, ऐसा नहीं है कि किसी का वैध रूप से बना हुआ घर गिराया जा रहा है। एक बात। दूसरी बात, सबसे बड़ी बड़ा काम जो कानून का होता है वो होता है डेटरेंट का, कि अपराध होने से रोकने की कोशिश, उन लोगों को संदेश दिया जाए जो अपराध करने की सोच रहे हों या भविष्य में सोच सकते हों कि अगर आप ऐसा करेंगे तो आपके साथ, आपके परिवार के साथ ये होगा, आपको ही नहीं परिवार को भी उसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा। तो ये एग्जाम्पलरी जो जो पनिशमेंट है कि हम हम किसी भी हद तक जाएंगे कानून के दायरे में रहकर, उसका उसका असर पड़ता है। अगर उनको गिरफ्तार करके आप कुछ दिन के लिए जेल भेज दीजिए, जमानत मिल जाएगी, छूट जाएगी, फिर वही का, काम करेंगे। लेकिन जब वो जेल से लौट कर आएंगे, अपना घर देखेंगे, तो उनको जीवन भर याद रहेगा कि हमने ये किया था, उसका नतीजा ये हुआ, हमारे पूरे परिवार को इसका नुकसान उठाना पड़ा।
हम्म सरकार कितनी सख्त है, जिस सख्ती की आप बात कर रहे हैं वो सख्ती तस्वीरों में भी नजर आ रही है। घर को तोड़ा गया है और आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया कर भी लिया गया है, लेकिन इसकी चुप्पी को लेकर भी कई सवाल खड़े हो रहे हैं। अब विजय जी, ये जो कार्रवाई हो रही है या जिस तरीके की तस्वीरें सामने आ रही हैं, क्योंकि ये कोई नई घटना नहीं है, धर्मांतरण के मामले बढ़ चुके हैं, किसी एक समाज की दूसरे समाज पर टिप्पणी को लेकर आक्रामकता बढ़ चुकी है, हिंसा में तब्दील हो जाती है, तो ये क्या चुनावी साल है, इस वजह से सब कुछ हो रहा है, इसे चुनाव से जोड़कर देखा जाए या वाकई में ऐसी मानसिकता डेवलप हो रही है?
दोनों बातें हो रही हैं प्राची जी। एक तो ये कि जिस तरह से एक्शन लिया जा रहा है वो एग्जाम्पलरी हो सकता है, हार्श पनिशमेंट हो सकता है, सब कुछ हो सकता है, लेकिन किसी भी सरकार में, जैसे प्रदीप जी ने भी कहा कि पॉलिटिकल पार्टीज बहुत सेलेक्टिव होती हैं, तो ये पॉलिटिकल पार्टी सेलेक्टिव एक ही तरफ नहीं होती हैं, सब तरफ होती हैं। कुछ पार्टियां हैं जो अपराध की तरफ आंखें बंद कर लेती हैं, कुछ पार्टियां हैं जो बैठती हैं तो अपराध में सेलेक्टिव हो जाती हैं, किसके अपराध को अपराध माने, किसके अपराध पर नज़रअंदाज कर दें। तो ये दोनों चीज़ें खतरनाक हैं और दोनों नुकसान पहुंचा रही हैं सोसाइटी को कि यदि आप अपराध को लेकर सेलेक्टिव हैं, अपराधी को लेकर सेलेक्टिव हैं या अपराध को लेकर नज़रअंदाज कर रहे हैं, इन दोनों चीज़ों से बचना चाहिए। जो विपक्ष में बैठ के लोग बैठे हों और वो किसी एक खास चीज़ को लेकर नज़रअंदाज कर रहे हों तो वो मुश्किल हो रहा है। चुनाव आने के साथ साथ ये जो व्यवस्था है वो बढ़ती जा रही है कि पॉलिटिकल पार्टीज उसका ज़्यादा से ज़्यादा यूज करना चाहती हैं, कैपिटलाइज करना चाहती हैं। इसीलिए सरकारें एक्शन में आती हैं, इसीलिए अपोजिशन पार्टी जो है वो कर दे। अब मध्य प्रदेश में चुनाव होने वाले हैं तो सरकार जो है ज़्यादा एक्शन में है। अब उनको लगा कि योगी साहब एक बड़ा फार्मूला दे गए हैं बुलडोजर का, तो वो बड़ा काम आ सकता है, तो उसका भी हो सकता है कि उसका भी इस्तेमाल हो रहा हो, लेकिन सरकारों को काम कानून के दायरे में रह के करना चाहिए। इसका मतलब ये नहीं कि मैं कह रहा हूँ कि ये कानून के दायरे में नहीं हो रहा, कानून के दायरे में करें।
हम्म।
और ये भी लगना चाहिए किसी भी सरकार के कामकाज से कि कोई अतिरिक्त पनिशमेंट या कोई खास नज़रिए से अपराध को नहीं देखा है सरकार ने, उस पर भी काम किया जाए। बार बार लगना चाहिए कि न्याय किया जा रहा है, ये परसेप्शन में भी आना चाहिए।
ठीक।
इलेक्शंस तो होते रहते हैं, चलते रहेंगे, बुलडोजर चलती रहती है, और बुलडोजर जब जनता चलाती है ना तब मुश्किल हो जाता है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।